Hello everyone, welcome to my channel Vinny's food station. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मटर पनीर की रेसिपी। मटर पनीर हर किसी को पसंद आने वाली एक डिश है और इसे बनाने के कई तरीके होते हैं, पर आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मेरे स्टाइल की रेस्टोरेंट से भी अच्छी टेस्ट वाली टेस्टी मटर पनीर की रेसिपी। और इसे बनाना एकदम आसान है, आप बहुत आसानी से इसे बना सकते हैं और इसका आप मज़ा ले सकते हैं प्लेन रोटी के साथ, नान के साथ या फिर पराठे के साथ। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले एक मिक्सर जार में दो टमाटर को हम डाल देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे आठ से दस काजू, फिर हम इसमें डाल देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़ा सा पुदीने के पत्ते। एक बार आप पुदीने के पत्ते डालकर ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है पुदीने से पनीर की सब्ज़ी में। फिर हम ले लेंगे गैस पर एक कढ़ाई और इसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच जितना तेल। और जैसे ही तेल गर्म हो जाए इसमें हम डाल देंगे वन फोर्थ टीस्पून साबुत जीरा। और जब जीरा चटकने लगे तो इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। और प्याज को हमें बहुत अच्छे से भुनना है तब तक जब तक कि इसका कलर चेंज हो जाए और ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। और जब प्याज भुन जाए तब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भी हमें तेल में मिक्स कर लेना है और फिर से भून लेना है एक से दो मिनट के लिए। अब हमारा अदरक और लहसुन का पेस्ट भी भुन चुका है तो इसमें हम डालेंगे मसाले। यहाँ पर मैंने एक छोटी चम्मच देगी मिर्च, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच नमक डाल दिया है। तो अब हम इन मसालों को कर लेंगे मिक्स और फिर इसे इन्हें भून लेंगे एक मिनट तक। पर ध्यान रहे हमें इसे चलाते रहना है ताकि ये जले ना। अब एक मिनट हो चुका है तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसे कर लेंगे मिक्स। पानी हमने इसलिए डाला है क्योंकि मसाले हमारे जल ना जाएं। अब हम एक मिनट हो चुका है इसे पकते हुए तो इसमें हम डाल देंगे हमारी टमाटर और काजू की प्यूरी। अब इसे भी हम कर लेंगे मिक्स। फिर इसके बाद हम इसे ढक्कन रखकर पकाएंगे पाँच से छः मिनट तक, या तब तक जब तक कि मसाला तेल को छोड़ ना दे। तो ये देखिए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, मसालों ने तेल को छोड़ दिया है और ये अच्छे से भुन चुका है। तो कोई भी सब्ज़ी अगर आप बनाते हैं तो उसके मसाले बहुत अच्छे से भून लीजिए, तभी उस सब्ज़ी में टेस्ट आता है। अब यहाँ पर मैंने यूज़ किए हैं फ्रोज़न मटर, क्योंकि आजकल मटर का सीज़न नहीं है तो इन्हें हमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। बस थोड़ा सा पानी डालकर इसे मैं चार से पाँच मिनट के लिए पकने दूँगी ढक्कन लगा के।
अब हम ले लेंगे गैस पर एक पैन। जब तक हमारी ग्रेवी रेडी हो रही है, तब तक हम पनीर को कर लेंगे शैलो फ्राई। तो इसके लिए हमने पैन में डाल दिया एक छोटा चम्मच बटर का। अब इसे हम अच्छे से फैला लेंगे पैन में। फिर इसमें हम डालेंगे थोड़े से मसाले। मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, देगी मिर्च, नमक और एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। इसे अब हम कर लेंगे बटर के साथ मिक्स। इसके बाद हम इसमें करेंगे हमारे पनीर के पीसेस को शैलो फ्राई। बस दो से तीन मिनट ही हमें उन्हें करना है, ज़्यादा हमें कुक नहीं करना है, वरना जो पनीर के पीस हैं वो थोड़ा हार्ड भी हो सकते हैं। तो इसे हमें दोनों साइड से इस तरह से पलट कर फ्राई कर लेना है, ताकि जो मसाले और बटर का फ्लेवर है वो अच्छे से पनीर में आ जाए। अब पाँच मिनट हो चुके हैं, हमारी ग्रेवी भी बनकर तैयार है। ये देखिए, मसाले भी अच्छे से भुने हुए हैं और मटर भी पक चुके हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे पनीर के पीसेस। इस तरह से पनीर के पीस डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है पनीर में भी, आपको एकदम ब्लेंड नहीं लगेगा पनीर। तो अब हम इसमें लास्ट में डाल देंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने से बहुत अच्छी खुशबू और टेस्ट भी बढ़ जाता है पनीर का, तो हो सके तो आप ज़रूर डालिए। तो इसे अब हम कर लेंगे मिक्स और बस दो से तीन मिनट हमें इसे मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेना है, ताकि सभी मसाले और पनीर आपस में मिक्स हो जाएं। तो अब हमारी पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। गैस को कर लेंगे बंद और इसे हम निकाल लेंगे एक सर्विंग बोल में। तो ये देखिए कितना अच्छा इसका टेक्सचर आया है और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई हो और एक बार आप इस तरह से भी मटर पनीर की सब्ज़ी बनाकर ट्राई कीजिएगा और इसका टेस्ट रेस्टोरेंट में मिलने वाली मटर पनीर की सब्ज़ी से भी बहुत अच्छा आता है। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। मिलती हूँ जल्द ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, take care, stay healthy and enjoy.